Good morning and welcome back to my kitchen. आज मैं बनाने वाली हूँ फूल गोभी और फ़िश से एक करी। तो इसके लिए हम फ्रेश फूल गोभी ले लेते हैं और फ्रेश फ़िश ले लेते हैं। तो फ़िश को मैंने यहाँ पर काट के, धो के और साफ़ करके उसके साथ मैंने मिलाया थोड़ा सा नमक अंदाज़न और उसके साथ ही साथ मैंने मिलाया थोड़ा सा हल्दी। अब इसी दोनों को मिक्स करके कुछ देर तक रख देंगे। यहाँ पर कढ़ाई पे तेल चढ़ा के उसी में फ़िश को एक एक करके फ्राई कर लेते हैं। जब तक ये फ्राई होता है तब तक हम गोभी मतलब फूल गोभी इसको थोड़ा काट के धो के साफ़ कर लेते हैं। फ़िश फ्राई हो चुका है उसी तेल में, अगर तेल कम हो तो थोड़ा तेल ऐड करने के बाद ये जो फूल गोभी हम लोग अभी साफ़ करके रखे हैं धो के, वो वाला हल्का सा फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर फूल गोभी मैंने बॉईल नहीं किया है, मैंने सिर्फ कच्चा इसको साफ़ करके धो के यहीं पर डायरेक्ट इसको फ्राई कर रही हूँ। ज़्यादा नहीं, हल्का सा ही इसको फ्राई करेंगे। फूल गोभी फ्राई हो चुका है। अब इसी तेल में अगर तेल कम होता है तो थोड़ा और तेल दे दीजिएगा। उसी के साथ देते हैं साबुत लाल मिर्च, दो तेज पत्ते और थोड़ी सी सादा ज़ीरा। ये सारी चीज़ों को अच्छी तरह से भून लेंगे और जैसे थोड़ा ये भुन जाए उसमें हम डालेंगे प्याज। प्याज मैंने यहाँ पर छोटा-छोटा करके काटा हुआ है। यहाँ पर मैंने लिया है एक ही मीडियम साइज़ का, ज़्यादा बड़ा नहीं ज़्यादा छोटा भी नहीं, मीडियम साइज़ का एक प्याज लिया है। उसको मैंने पतला पतला काट लिया है। अब इसको हल्का सा फ्राई करेंगे, ज़्यादा ब्राउन नहीं होना यहाँ पर, सिर्फ इसको ट्रांसपेरेंट होना है, ठीक है। जैसे ये हो जाता है हम इस पर अभी डालते हैं आलू। आलू मैंने लंबा लंबा काट लिया है, देखिए, क्योंकि फूल गोभी के साथ आलू एक ही साथ पक जाना चाहिए। तो अभी आलू और प्याज दोनों को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, हल्का लाइट ब्राउन करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे यहाँ पर इसको फ्राई। तो इसको मैं अच्छी तरह से चला ले रही हूँ ताकि एक साइड में नहीं चारों तरफ से ये सुनहरी हो जाए। तो अभी इसमें ऐड कर देते हैं स्वाद अनुसार नमक और इसी के साथ ही साथ दे देते हैं हम यहाँ पर हल्दी पाउडर। जितना लगेगा उतना ही दीजिएगा, ज़्यादा ना दीजिएगा। उसके साथ देते हैं लाल मिर्च पाउडर और उसके साथ थोड़ा सा ज़ीरा, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, भुना हुआ धनिया पाउडर, दोनों ही टू टीस्पून करके डाला है। उसके साथ ही हमने डाला है यहाँ पर थोड़ा सा पानी, क्योंकि ये सूखे मसाले हैं, पानी नहीं देंगे तो ये जल जाने का चांसेस है। तो सूखे मसाले देने के बाद तुरंत ही आप थोड़ा सा पानी, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। और मैंने यहाँ पर ऐड किया है जो CAULIFLOWER आता है ना, अभी तो ठंड का मौसम अभी शुरू हुआ है तो फूल गोभी आ रहा है, वो एकदम फ्रेश है। और उसके एकदम पास वाले जो एकदम टेंडर वाले पत्ते जो होते हैं ना, छोटे-छोटे आते हैं, वो बहुत ही अच्छा लगते हैं खाने में। तो वही मैंने तोड़ के यहाँ पर डाला है छोटा-छोटा पीसेस। तो वही सब दे के और थोड़ा सा पानी दे दे के इसको हमें चलाना है, क्योंकि हम यहाँ पर जो इसको चलाते हुए पका रहे हैं तो पानी सूख जा रहा है। तो इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालिए और इसको थोड़ा सा चला लीजिए ताकि सारे मसाले, ये आलू, प्याज और सूखे मसाले अच्छी तरह से एक साथ घुल मिल जाए।
अभी इसमें डालते थोड़ा सा ज़्यादा पानी ताकि ये जो आलू है इसको कवर करके हम कुक कर सकें और आलू भी कुक हो जाए। देखिए मैंने कवर हटा दिया, ज़्यादा देर तक मैंने नहीं रखा है, बस एक से दो मिनट के लिए मैंने रखा था। अभी मैं डाल देती हूँ यहाँ पर टमाटर, क्योंकि आलू अभी पक चुका है, उसके बाद ही टमाटर डालिएगा। टमाटर आलू गलने से पहले ना डालिएगा, क्योंकि टमाटर जब डाल देंगे ना उसके बाद आलू और नहीं गलने वाली है। तो अभी फिर से कवर कर देते हैं ताकि टमाटर जो हमने डाले वो भी गल जाए। देखिए मैंने खोल के अभी चेक कर रही हूँ कि टमाटर गला है कि नहीं। मैं फिर से इसको चला देती हूँ थोड़ा सा और इसको दोबारा ढक देंगे ताकि टमाटर पूरी तरह से गल जाए। तो इसको चला लिया है हमने, तो अभी फिर से हम इसको कवर कर देते हैं जस्ट एक से डेढ़ मिनट के लिए। अभी ढक्कन उठा के देखते हैं कि टमाटर गला कि नहीं। हाँ चेक कर लेते हैं। हाँ टमाटर अभी थोड़ी सी गल के बाकी जो है वो चलाते हुए ऐसे कुक हो जाएगा। ऑलमोस्ट कुक हो चुका है सारे की सब्जियाँ। देखिए सारे हो चुके हैं। तो अभी इसको थोड़ा सा चलाते हुए ऐसे खुले में कुक कर लेते हैं। तो अभी इसमें हम डाल देते हैं फूल गोभी। देखिएगा अभी आलू भी हम लोग को फिफ्टी परसेंट कुक है, फूल गोभी हम लोगों ने पहले से फ्राई करके रखा हुआ है, तो फूल गोभी भी फिफ्टी परसेंट कुक है। तो सारे चीज़ें अभी ऐसी स्टेट में है कि सब एक साथ अगर हम कुक करेंगे तो सभी एक साथ कुक हो जाएगा। तो अभी फूल गोभी मिला देते हैं और दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं ताकि जो मसाला अभी तक हमने कुक किया है वो फूल गोभी में भी थोड़ा सा फ्लेवर आ जाए। तो इसको भी थोड़ा अच्छी तरह से चला लेंगे ताकि मसाले मिक्स हो जाए फूल गोभी में। अभी डालते हैं थोड़ा सा पानी, क्योंकि ये काफ़ी सूखा सूखा है, मसाले पूरी तरह से फूल गोभी में मिल नहीं पा रहे, तो थोड़ा सा पानी डाला है ताकि मसाले अच्छी तरह से फूल गोभी में मिक्स हो जाए। और इसी तरह से हम लोग थोड़ा और पका लेंगे। तो अभी ज़्यादा और नहीं पकाना है। अभी इसमें डाल देते हैं पानी। हम पानी गर्म ही डालिएगा ताकि इसमें बॉयल जल्दी से आ जाए। तो जितना आपको ग्रेवी बनाना है उसके हिसाब से ही आप पानी डालिए इसमें। साथ ही साथ हम डाल देते हैं यहाँ पर फ़िश, और फ़िश डालने के बाद एक बॉयल का इंतज़ार करेंगे। जैसे ये बॉयल हो जाएगा आपका ये आज का फूल गोभी का सब्ज़ी है तैयार। तो आज का रेसिपी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा करके शेयर कीजिएगा। और हाँ, नए फ्रेंड्स मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ लाइक एंड subscribe कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी बनाऊँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। Till then bye bye and take care. फिर मिलते हैं नेक्स्ट एक ब्लॉग में।